मुरादाबाद जन्पद में एक बार फिट तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है जहां सड़क किनारे खड़े लकडी से भारे ट्रक ट्रोली में तेज रफ्तार वैगनार कार पीछे से आकर गुस गई जिसमें पांच लोगों की मोथ हो गई जबकि एक यूवक का उपचार अस्पताल में चल रहा है सूचना पर पहुंची पूलिस ने सभी के शव को कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया है दरसल मुंडा पांडे थाना शेतर के रहने वाले कार सवार लोगों को अपनी रिष्टेदारों में मिलने आए थे लेकिन घर लोटते वक्त कुंदर की थाना शेतर के गुलरती राहे के पास सड़क की नारे ख़ड़े ट्रेक्टर ट्रोली में वैगनार कार पीछे से घुस गई इस दर्दनाक हाथसे में कार सवार दो महिला दो पुरुश सहीत एक बच्चे की मोके पर ही मोत हो गई जबकि एक यूवक को नाजुक हालत देखते हुए जीला अस्पतार में भरतिक रहा गया है यहां उसका उप्चार किया जा रहा है हाथसे का शिकार हुए सभी मृतक मुंडा पांडे थाना शेतर के रहने वाले बताये जा रहे हैं सूचना पर पहुची पूलिस ने सभी मृतकों के शव को कबजे में लेकर पॉश्माटं के लिए धेश दिया कहां से आ रहे थे और यहां कि धर से जा रहे थे तो कैसे हुआ एक्सिलेंट एक्सिजन्ड टेक्टर वादेर ने टेहलानी दून की शामने से बाड़ी आई तो उससे पित्र बचाएं कितने हैं ने बैटे देगा लिगना है उच्छा है लोग उप्छे साथ अधिर ग्यारा बजे एक वैगना का एक्सिलेंट हुआ है वाइपास रोट कुगेड़ी इस पें पांच लोगों की मरत्य हो गई मरत्यों के साथ साथ एक विप्टी घायर का नाव महूँ जो की सर्वाव शरीफ है साथ में जो मरत्य हुई है उनका नाव महूंब सफी है एक मौंब रफी नाम का रखती है इनकी डैफ होगी इसकी बचे वाले की चाना बजे लाइगा इसको म्रत भोशित पर दिया गया पात्यों कुंदर की और बिलारी के बीच में निस्नल हाइवे पर एक ट्रैक्टर जिसकी ट्राली देखने से एक साइड में पंचर हुई लग रही है वो खड़ा हुआ बताया जाता है पीछे से एक वैगनार कार में सवार लोग आते हैं वैगनार कार पीछे उसमें रखी लकडी से टकराती है और इसमें दुर्भागे पूण एक घटना घटी पोती है जि कि वैदानी कर वही कि जाए है ताना मोडा पंडे छेतर के हैं और ये कुंदर की छेतर में कोई रिस्तेदारी है जहां पर कोई इनके यहां वांसी ग्रूप से कोई विक्षिप्त लेडी है उनकी तलास के लिए जा रहे थे ऐसा बताय जा रहे है अभी ऐसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाए